लाइट आफ लाइफ जिंदेगी की रोश्णी सेवकाई वक्ता कौन है? डॉक्टर मलीका साम्यूल जो चेन्नाई के विख्यात कॉपरेट हॉस्पिटल में सीनियर कंसल्टन, अपस्टेरिशन और गाइनेकलोजिस्ट है इन्हें गाइनेकलोजी के शेत्र में 24 साल का अनुभव है इन्होंने क्रिस्टिन मेनिकल कॉलेज वेलूस से MBBS की पढ़ाई की और पोस्ट ग्रैजुएशन की पढ़ाई आईरलैंड के डबलिन यूनिविशिटी के रुटांडा हॉस्पिटल से की है ये विशेशग्य हैं इन्होंने अपना बचपन दिल्ली और जैपुर में बिताया है गाइनेकलोलोजिस्ट के रूप में इन्होंने पश्चिम बंगाल और आसाम में इन्फर्टिलिटी क्लीनिक चलाए हैं जिस कारण इन्हें हमारे देश के उत्तरी भाग में रहने वाले भाईयों और बहनों को सूसमाचा प्रचार करने की गहरी इच्छा दी जै मसी की और आज के दिन आपके पास आखर परमेश्वर का वचन लाना इस सच में कितनी भली बात है एक साथ मिलकर परमेश्वर के वचन का अध्यान करना इस सच में बहुत है मैं भरुसा करते हूं कि आप नियमित रूप में परमेश्वर का वचन पढ़ती जा रहे हैं परमेश्वर अपने वचन की द्वारा हम से बाती करता है और इसलिए हमेशा उसके वचन को पढ़ती जाना बहुत ही महतपून है वो हमें प्रोचसाहित करता है वो हमें उंचा उठाता है वो हमारा मार्गदर्शन करता है और यह सकेवल तभी हो सकता है जब हम परमेश्वर के वचन को पढ़ती है और इसलिए जैसे कि हम इस नए साल में प्रवीश कर चुके हैं हम असंभताव के बारे में चर्चा करेंगी देखे नए साल के शुरुवात में ही असंभवता इस शब्द के ऊपर में चर्चा करना अच्छा नहीं है और यह तो मानों बहुत जादा नकरात्मक को होने के बारे में दिखाता है उस परिसिती के बारे में भूल जाएं उसके बारे में सोचिये भी मत यह तो असंभव है और यह काम नहीं करेगी चलि यह बहुत ही व्यभारिक हो जाते हैं बिल्कुल हम सटीकता से बाते करते हैं और इस परसिती को हम बिल्कुल सही तरीके से बताते हैं हमारी सोच के अनुसार यह सारी बातें काम नहीं कर सकती है परसितियों के बारे में ऐसे ही महसूस करती है कई बार ऐसी परसितियां हैं जो निराश्चा और परेशानियों के साथ में आती है यह ऐसे लगता है कि मानों बाप उस सड़क के बिलकुल अंत में पहुँच गए है और अभी आप नहीं जानते कि आगे क्या करें और यह कई बार बड़ी खतरनाग बात होती जो बड़ी की छेह समस्या हो सकती है लेकिन परमेश्वर के वचंन हम यहां पर तीन घटनाह को देखते हैं जो की असंभव दिखाई दिती थी लेकिन परमेश्वर नेका मेरे साथ यह संभव है उसने कहां परमेश्वर के साथ कुछ भी असंभव नहीं है आई ये पहली घटना को देखते हैं अब ये लुका राची सुसमाचार में पाई जाती है लुका अध्या एक और वचन चौतीस से लेकर वचन सैतीस तक हमें से देखते हैं एक जवान लड़की थी जिसका नाम था मरियम और इंग्लिश में उसे मैरी कहते हैं वो नासरत में रहती थी वो परमेश्वर से प्रेम करती थी और वचनों को बहुत अच्छे से जानती थी वो तो बिलकुल नौजवान लड़की थी और कुछ कमेंटरी इस तरह से कहते हैं कि वो लगभक शायद 15 साल की होगी और उसकी मंग नी यूसुफ नाम के वैक्ती के साथ में हो चुकी थी यूसुफ एक बहुत ही अच्छा वैक्ती थी और उसका बहुत अच्छा सम्मान था वो परमेश्वर का भहमानता था तो अपिर मरीम के जब सहली उससे पूछती थी कि तुमारी मंगनी किस से हुई है तो वो कहती थी मेरी मंगनी यूसुफ के साथ हुई है और उसकी सभी सहली उसके और बड़ी सरहना से देखती थी यह हमारी सोच है लेकिन फिर एक दिन परमेश्वर का सवर्दूद जो कि जिब्राइल था वो आकर मरीम के सामने खड़े हुजाता है और वो उससे बिलकुल चौकाने वाली ख़बर दीता है वो उसे बताता है कि परमेश्वर ने उसे चुना है सभी स्डियों में से इसे चुना है परमेश्वर ने इसे चुना है और उसने उसे चुना कि वो परमेश्वर के पुत्र की मा झाया उसे जिम्नेदार होना था कि वो परमेश्वर के इस पुत्र को अपने गर्व में धारन करे गर्वती हो जाएं मर्यम के बारे में सोचिए उसके दिल की जो धड़कन है वो तो बहुत बढ़ गई होगी उसके मन में बहुत से विचार आए होगी अरे मेरी तो अभी शादी ही होने वाली है मेरा जो मंगीतर है वो क्या कहेगा वो क्या सोचेगा यह मेरे साथ कैसे हो सकता है जबकि मेरा किसी के साथ कोई संबन नहीं है और जब बड़ोसियों को पता चलेगा तो वो क्या कहेंगे लेकिन जानते मर्यम ने इस चुनावती का सामना किया What would we do if we were facing an impossible situation? अगर हम असंब परिसिती का सामना करते हैं, तो हम क्या करते हैं? We have three choices. हमारे पास तीन चुनाव होते हैं. One, we could face the problem fair and square. एक तो हम बिल्कुल जायस तरीके से, सही तरीके से, उन समस्याओं का हम सामना कर सकते हैं. Secondly, we could pretend that the problem doesn't exist. और दूसरी बात यह है कि हम इस तरह से दिखावा कर सकते हैं कि समस्या अस्थित्म में है ही नहीं और तीसरी बात यह है कि हम मुड़ कर उस चुनवती से दूर चले जा सकते हैं क्यों क्योंकि हम उसे डरती हैं लेकिन मरियम ने क्या किया Mary faced the challenge Maryam ने चौनावती का सामना किया by submitting herself to the Lord अपने आपको प्रभू को समर्पित करने की द्वारा She said उसने कहा Let it be done to me according to your word तेरे वचन के अनुसार मेरे साथ हो Do we have a challenge we need to face? क्या हमें किसी चौनावती का सामना करना है? Let's face it like Mary When we face an impossible situation Let us confront the challenge by boldly submitting ourselves to the power of God The second thing we could do Is to appropriate His power The angel Gabriel tells me Mary in verse 37 और वचन सैतीस में जिब्राइल स्वर्दूत मर्यम से कहता है Can we just read that verse? वचन सैतीस में जिब्राइल स्वर्दूत यहां पर मर्यम से कहता है क्योंकि जो परमेश्वर की ओर से होता है वो प्रभावरहत नहीं होता यहांने परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है वो उससे कहता है कि सर्वस्टिमान परमेश्वर की जो च्छाया है सामर्थ है वो तुछ पर च्छाया करेगी क्या हमारे बीच में ऐसा कोई है जिसे आज चुनोती का सामना करना है जो की असंभव दिखाई देती है तो परमेश्वर की सामर्थ को आप अनुमती दे कि वो आपकी उपर में च्छाया करे परमेश्वर जो की अनुमती दे कि वो आपको बल दीता जाए आप इससे अपनी सामर्थ में नहीं कर सकते हैं लेकिन उसकी सामर्थ और उसके बल के दबारा विजय है क्योंकि परमेश्वर के साथ कुछ भी असंभव नहीं है और यहां पर ग्रीक में जो शब्द उप्यो किया गया है वो है अडवन्टो इसका मतलब यह है कि जिसे हम नहीं कर सकते हैं यह जो असंभव है लेकिन परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है परमेश्वर ने हमें डर की आत्मा नहीं दी है लेकिन उसने हमें प्रेम, सैयम और सामर्थ की आत्मा दी है fear is not of God it is of Satan we only have to fear God he is a living God this does not suggest that you go out and shoot your enemy and say that you have confronted your challenge definitely not you overcome with God's love the love of Calvary so while we still hated our Lord Jesus and stood around him and shouted crucify him, crucify him he shed his blood for us knowing that this was the only way to bridge the gap between him and us so for those of us who are struggling with the impossible write these words upon our hearts with God nothing is impossible now I want to take you back several years several thousands of years to Hebron where the oaks of Mamre stood and Abraham our patriarch he was sitting at the door of his tent and it was a very hot day and it was a very hot day and the day was very warm now look at Abraham now Abraham he was a rich landowner he was a rich landowner he had everything that he wanted God told him whatever land you walk upon I give that to you in Genesis 12 we read that Abraham had amassed a lot of wealth he had plenty of servants these days you cannot even have one servant and he had a personal army and he had 318 young men who lived and trained in his house and he actually fed these men 3 meals a day and though Abraham had all of these things there was one thing that he did not have he did not have a son and you know as Abraham was thinking of all of these things suddenly three men came and stood before we are told that these men were angels and one of them was the son of man and dear friends Abraham was faced with an impossible situation just as often as we are but in the midst of the situation God appeared to him लेकिन इस परिस्तिती की बीच में परमेश्वर उसके सामने प्रकट होता है इसलिए क्या कोई है जो अपने जीवन में असंभव परिस्तिती का सामना कर रहा है God will appear to you in the midst of the situation इस परिस्तिती की बीच में परमेश्वर आपके सामने प्रकट होगा आईए अपने आपको उसे सांप दे दूसरी बात हमें उसके उपस्तिती को पहचानना होगा और जैसे अबराहम ने उन्हें देखा तो उसने जान लिया कि प्रभू वहाँ पर है और यह तो पहली बात नहीं थी जब परमेश्वर अबराहम से मिलने के लिए आया था अबराहम परमेश्वर के साथ में नियमित समय बिताता था वो उसके उपस्तिती को पहचानता था और उसकी जो पकार है कई हजार साल तक बनी रही और आज भी हम पकारते हैं क्या आज हमारी यही पुकार है प्रभू अगर तु इस जगह पर है तो मुझे ऐसे छोड़ कर मच जा अबरहम ने कभी संदेह नहीं किया कि परमेश्वर उनके लिए महान काम नहीं कर सकता परमेश्वर ने अबरहम से बादा किया कि उसको बेटा होगा और उसने कहा कि जब मैं अगले साल तेरे पास तुस्से मुलाकात करने फिर आओगा तब तेरे पास पुत्र होगा लेकिन सारा ने प्रभू के ऊपर में संदेह किया प्रभू ने जो कुछ भी कहा उसके लिए उनके पास में कोई भी विवहारिक विवरन नहीं था वो तो बूड़े हो चुके थे और संतान उत्पन्द करने के लिए उनकी उम्र तो बहुत समय पहले ही बीद गई थी तो सारा सच में हसी और वो सामर्थी परमेश्वर की सामर्थ को पहचानने में असफल रही और अठारा वचन चौधा में परमेश्वर उससे इस तरह से कहता है क्या यहुआ के लिए कोई काम कथिन है क्या यहुआ के लिए कोई काम कथिन है अब यहां पर जो इबरानी शब्द उपयोग हुआ है वो है पाला इसका मतलब है यह तो बहुत ही महान बात है और ये तो ऐसी अद्भुत बात है जिसे हासल करना बहुत ही मुश्किल होता है हमारा परमेश्वर असंभवता का परमेश्वर है हम जो कुछ भी सोच सकते हैं उससे बढ़कर वो हमारे लिए कर सकता है फिर हम एक और परिस्थिती को देखते हैं और इसे यर्मिया के किताब में हम देख सकते हैं आईए से देखते हैं यर्मिया अध्या बतीस में वचन सत्रह, वचन छबीस और सताइस इस तरह से कहता है ए प्रभु यहुआ तुने बड़ी सामत और बढ़ाई हुई भूजा से आकाश और पृत्वी को बनाया है तेरे लिए कोई काम कठिन नहीं है वचन छबीस कहता है तब यहुआ का ये वचन यर्मिया के पास पहुंचा मैं तो सब प्राणियों का परमेश्वर यहुआ हूँ क्या मेरे लिए कोई भी काम कठिन है अब चलिए देखते हैं कि यर्मिय भविश्वक्ता क्या कहता है अब देखे इस्वी सन्पूर्व लगभग 627 साल पूर्व की बार Babylon जो है उस समय राज्य करने वाली सामर्थ होती थी Judah had played harlot with the Lord और यहुदा जो है वो परमिश्वर के साथ में विश्वास योगी नहीं रहा और उसके कारण परमिश्वर उससे हट गया और उसने Babylon को आकर यहुदा को पूरी तरसे नाश करने दिया और यहुदा के जो लोग थे वो तो तितर बितर हो चुके थे और जो शहर था वो तो विनाश कर दिया गया और बैबिलॉन के राजा और जनरल ने क्या किया यहुदा के बहुत से लोगों को वो अपने साथ में बैबिलॉन लेकर चले गए लोग वहां पर बंधवाई में चले गए थे लेकिन फिर भी ऐसे कुछ लोग बज गए थे जो वहां पर यहुदा में रह गए थे लेकिन अभी यहुदा का ऐसा प्रांग था जो वहां पर पूरी तरसे मानो कुछ भी उत्पन्द नहीं कर पा रहा था वहां पर कोई व्यापार नहीं हो रहा था और वहां पर जमीन जाइजात के बारे में जो भी लेन देन थी उससब बंध हो चुकी थी वहां पर खरीदने बेचने और मालिक होने का कोई सवाल ही नहीं था और इस परिस्टी में परमेश्वर यहां पर यर्मिया को एक जमीन का भाग खरीद दे देता है वो उसके असली दाम देता है और वहां पर जो शेहर के प्राचीन थे सब के सामने वो उसका दाम देता है यह तो ऐसी बात थी जो कि काफी समय से नहीं हुई थी लेकिन परमेश्वर एक चिंदे के रूप में इसका उप्योग करता है और वचन सत्रह में यहां पर यर्मिया पुकार उपता है वो कहता है हमारा प्रभू परमेश्वर तो तो ने तो आकाश और पृत्वी को बनाया है अपनी बड़ी सामत से बनाया है और अपनी बड़ा ही हुई भूजा से बनाया है तेरे लिए कुछ भी कठिन नहीं है और यहां पर हीब्रू में फिर से यही शब्द उप्योग किया गया और वो है पावलाव जो कि हीब्रू शब्द है और यह तो ऐसा है जिसे हासिल करना सच में बहुती मुश्किल हो जाता है और यह तो बहुती बड़ी मुश्किल बात थी कि कोई व्यक्ती वहां पर एक जमीन को खरीज सके लेकिन परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है अभी इस अध्या में हम आगे देखते हैं जानते हैं कि परमेश्वर इस जमीन के खरीदने का उपयोग करता है एक भवश्वानी को दिखाने के रूप में और जैसे यर्मिया चमतकारी रूप से अपनी जमीन को वापस खरीदता है The Lord says He will restore Israel परमेश्वर कहता है कि वो इसरायल को वापस अपनी जमीन पर लाएगा वो उस्टे अपनी पहले की महिम्म में लेकर आईगा और हाला कि आखसे लिखता है कि परमेश्वर ने अपने चहरे को फेद दिया है अपनी संतानों से अपना चहरा दूर किया है और जैसे कि मैंने परमेश्वर की और से यह बात सुनी मुझे खुद चुनाती मिले और उसने मुझसे कहा क्या मेरे लिए कोई काम कथिन है क्या ऐसा कोछ है जो मैं तुम्हारे लिए पूरा नहीं कर सकता मैं तो प्रोचसाहित हुई हूँ कि मैं प्रभू पर भरोसा करूँ मेरे जीवन की असंभव बातों के लिए क्या हमारे मद्धे में ऐसा कोई है जो बुरी लतों की आत्मा की कारण बंधा हुआ है क्या आपने हिम्मत हार लिए क्या आप ये कह रहे हैं कि मैं इससे कभी बाहर नहीं आ सकता येशु हमें आजाद कर सकता है वो अपने शब्दों अपने बचनों के द्वारा इन सारे बंधन को तोड़ सकता है आप भागी इम्मत अपनी समस्याओं का सामना करें और इसे येशु के सामने लेकर आएं क्या हमारे मद्धे में ऐसा कोई है जिसके साथ में बुरा बेभार किया गया आप अपनी आशा मत छोड़िये येशु आपको पूरी तरह से आजाद कर सकता है बस आप अपने जीवन को येशु को समर्पित करें क्या ऐसा कोई है जो कि अपने आपको खोया और अकेला महसूस करता है आप ऐसे महसूस करते हैं कि आपके आसपास चारों तरफ से बिलकुल दिवारे हैं जो आपको कसकर बांग कर रखी है और आप उससे बाहर नहीं जा सकते है परमेश्वर आपके अकेले पन में आप तक पहुंच सकता है हम ऐसे परमेश्वर की आरादना करते हैं जो कि असंभवता का परमेश्वर है परमेश्वर निश्चे ही हमारी मदद करेगा वो हमारी मदद करेगा कि हम अपने समस्याओं का सामना करे कि उसकी सामत को हम पहचान ले और अपने जीवन में उसका उपयोग करते जाएं निष्चे ही प्रभू के द्वारा कुछ भी असंभव नहीं है आई हम प्रातना करते हैं पिता परमेश्वर आज हम हम में से हरे एक को आपके उपस्तिति में लेकर आना चाहते हैं We know that in our lives we face so many difficult situations. We think that this is it, it is an impossible situation. We cannot have victory. But we know that in you it is not impossible. Send your word dear father. Break every bondage in the lives of these dear viewers. We rebuke every disease. We rebuke every kind of conflict. We address every lonely situation. We come against every financial loss. Every spirit of poverty be gone. गरीबी की हर एक आत्मा चली जाएं. We bring them all under the blood of Jesus. हम ये सब को ईश्यमसी के लहू में लेकर आते हैं. Father we ask that you would break every bondage right now in the name of Jesus. पिता हम मांगते हैं कि इसी समय ईश्यमसी के नाम में आप हर एक बंधन को तोड़ दे. We pray that your liberating power will be at work among the people. हम प्रात्ना करते हैं कि लोगों के मद्धे में प्रभू आपकी छुपकारी की सामर्थ काम करती जाएं. We pray Father that you will be praised and worshipped and glorified in this beautiful land. प्रभू हम प्रात्ना करते हैं कि सुन्दर देश में आपके नाम के सूटी हो और आपके नाम की आरादना हो. We commit ourselves into your hands. हम अपने आपका आपके हाथ में सौटते हैं. In Jesus' name we pray. येश्यू के नाम में प्रात्ना करते हैं. Amen. Namaste. हमें इतनी खुशी हुई कि आज हम ये कारिकरम आपके साथ मनाएं. शुरुआत में हम प्रभू येश्यू मसीई को धन्यवाद कहते हैं. हम धन्यवाद देते हैं क्यूंकि अपना पुत्र उन्होंने ये शुक्रिस्त हमें दिया है. आईए हम सब मिलके ये गाना गाते हैं. हो धन्यवाद आभार के साथ. हो धन्यवाद जो पवित्र है. हो धन्यवाद आभार के साथ. हो धन्यवाद जो पवित्र है. हो धन्यवाद क्यूंकि दिया है अपना पुत्र उन्होंने ये शुक्रिस्त हमें. हो धन्यवाद आभार के साथ. हो धन्यवाद जो पवित्र है. हो धन्यवाद क्यूंकि दिया है अपना पुत्र ये शुक्रिस्तू. ओ रब बोलू निर्वल मैं बल्वाद. हो धन्यवाद क्यूंकि दिया है अपना पुत्र ये शुक्रिस्तू. क्यूंकि खुद्धों ने हमारे लिए जो किया ओ धन्यवाद. क्यूंकि दिया है अपना पुत्र ये शुक्रिस्तू. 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 क्यूंकि दिया सोत्र ये शुक्रिस्तू. झाल झाल